तो यहाँ पर से दोस्तों थॉमसन का एक ब्रांड न्यू टीवी हमारे पास आ चुका है 40 इंच के डिस्प्ले के साथ, फुल एचडी रेजोल्यूशन है। आज की इस वीडियो को आप पूरा देखो, मैं इसके बारे में हर एक जानकारी आपको बताऊंगा विस्तार से, क्योंकि ये 20,000 के नीचे आपको मिलता है, कई बार 15,000 के नीचे भी मिल सकता है, बैंक ऑफर भी लग जाते हैं। पूरा वीडियो देखना, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। वैसे मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं Stay Techy यूट्यूब चैनल, जहां पर हम होम अप्लायंसेस के वीडियोस बनाते हैं। चैनल पर नए होंगे, इंटरेस्टेड होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगेगा लाइक करके अपना एक प्यारा सा कमेंट जरूर नीचे पोस्ट कर दीजिएगा। तो अनबॉक्सिंग में जाने से पहले यहां पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा ओपन बॉक्स डिलीवरी होता क्या है। तो जब भी डिलीवरी बॉय आते हैं वो आपके सामने ये प्रोडक्ट को ओपन करके दिखाएंगे, कहीं भी कोई स्क्रैच डेंट है तो आप देख सकते हैं, या एक दो दिन बाद टेक्नीशियन का विजिट होता है जो कि आपके टीवी को ओपन करेंगे, वारंटी रजिस्टर करते हैं और सारा कुछ चेक करते हैं और इवन वॉल माउंट भी कर देते हैं। एंड then onwards आप चाहो तो अपने टीवी का यूज कर सकते हैं। और चलो अब इसको हम अनबॉक्स करते हैं। वैसे जनरली ये टेक्नीशियन का काम है, बट चलो हमने यहाँ पर ऑलरेडी उनसे परमिशन ले रखा है। और ये जो प्लास्टिक है दोस्तों, इसके अंदर ये सारे एसेसरीज आए थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो हमें यूजर मैनुअल मिलता है ये एंड्रॉइड टीवी का, जिसको पढ़ने की जरूरत फिलहाल तो नहीं है क्योंकि हम आपको सारी जानकारी देंगे। और ये ट्रबल सूट गाइड है, यहाँ पर कुछ और डिटेल्स मिलते हैं, दो निप्पो के जो बैटरी मिलते हैं वो हमें देखने को मिलेंगे। और ये रिमोट है, रिमोट की क्वालिटी डेफिनेटली अच्छी है। तीन शॉर्टकट बटन्स मिलते हैं, इंक्लूडिंग एक गूगल असिस्टेंट का जो कि आप देख सकते हो, और इसको भी हम टेस्ट करके आपको दिखाते हैं थोड़ी देर में। बाकी यहाँ पर से दो स्टैंड आपको देखने को मिलते हैं, क्वालिटी डेफिनेटली अच्छी है, लेफ्ट एंड राइट मेंशन किया गया है। और यहाँ पर से शॉक एब्जॉर्बर भी दिए गए हैं दोस्तों। और ये है वॉल माउंट। वैसे वॉल माउंट काफ़ी छोटा है कंसिडरिंग जिस प्राइस में ये टीवी आता है बड़े स्क्रीन के साथ, बट ठीक है, एटलीस्ट ये सारी चीज़ काफ़ी सारे ब्रांड नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं। और टीवी को ओपन करने के बाद दोस्तों अगर मैं आपको नज़दीक से दिखाऊं तो आप यहाँ पर से देख सकते हैं पीछे का कुछ इस तरीके का दिखता है। और यहाँ पर से दोस्तों दो स्टैंड जो होंगे ना वो लग जाते हैं और नीचे की तरफ से आपको स्पीकर्स मिलते हैं जो कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर से सारे इनपुट पोर्ट्स आपको मिलते हैं, जो एसी का इन है वो यहाँ पर से आप देख सकते हैं। ईयरफोन का भी आपको सॉकेट मिलता है, आर जे फोर्टी फाइव का केबल आप लगा सकते हैं, ऑप्टिकल केबल भी यहाँ पर लग सकता है। लेफ्ट एंड राइट के ऑडियो आउटपुट यहाँ पर से आपको मिलते हैं। एच डी एम आई का वन इनपुट सॉकेट आपको दिया गया है, टू है, एच डी एम आई थ्री है जहां पर आपको ए आर सी का भी ऑप्शन मिल जाता है और टीवी के इनपुट सॉकेट भी आपको देखने को मिलते हैं। तो ये वाला जो नीचे का पोर्शन है इसको तो हम इजीली यूज कर सकते हैं, बट जो राइट साइड की तरफ है ना आप देख सकते हो वैसे टीवी के अंदर जो यहाँ पर से आपको वीडियो का इनपुट होता है लेफ्ट राइट और जो भी ए वी वन है, ए वी टू है या यू एस बी है, ये सारा कुछ इस तरीके से दिया गया है जिसको इजीली आप एक्सेस शायद नहीं कर पाओगे, क्योंकि एक बार जब ये वॉल पे माउंट हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से इसकी बनावट है जो कि आप देख सकते हैं। अगर मैं आपको सही से दिखाने की कोशिश करूं तो आपको शायद से अंदाजा लग गया होगा। तो यही चीज मुझे इसका एक कॉन लगा। वैसे एक बार अगर आप सेट कर दोगे तो I don't think दिक्कत होगी, बट हाँ मैंने सोचा ये पॉइंट इंक्लूड करते हैं। लेकिन बिल्ड क्वालिटी मुझे इस टीवी की काफ़ी अच्छी लगी। अब चलो जल्दी से इसके लेफ्ट एंड राइट जो लेग है ना उसको हम सेट कर लेते हैं, यानी कि स्टैंड को। और काफ़ी आसान है, सब कुछ अच्छे से यहाँ पर गाइड वाइज आपको दिया जाता है। वैसे अगेन ये काम आपका नहीं है, बट फिर भी हम आपको दिखा देते हैं। और एक चीज़ और, जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट में ही दिखाया था कि ओपन बॉक्स डिलीवरी जो सिस्टम होता है ना उसका यूज जरूर करना। मतलब जैसे ही आएंगे ना बंदे जो डिलीवरी देने वाले, उनको आप बोलना कि भाई मुझे रिकॉर्डिंग करने दो, रिकॉर्डिंग प्रॉपर कर लेना, तो उससे होगा क्या कि आपके लिए भी टेंशन नहीं रहेगा, सामने वाले को भी दिक्कत नहीं आएगी, तो वो चीज़ है। वैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, ये 40 इंच के फॉर्म फैक्टर के साथ आता है, बट लंबाई चौड़ाई कितनी है इसकी, तो विड्थ की बात करते हैं, यानी कि चौड़ाई जो है वो है इसका 35 इंचेस, जो कि आप देख सकते हैं। और विदाउट स्टैंड अगर इसके लंबाई की बात करते हैं, यानी कि हाइट की बात करते हैं, तो आप देख सकते हैं तकरीबन 21 इंचेस के अराउंड ये आपको देखने को मिलता है, 20 आप मान सकते हो। और यहाँ पर से अगर हम इसके स्टैंड के साथ की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं 22 से थोड़ा सा ज्यादा है। और जहां तक रही बात दोस्तों वायर की लेंथ की, तो ये लगभग साढ़े चार फीट है, हमने इसको कैलकुलेट कर दिया था, आप मान के चल सकते हैं। वैसे यहाँ पर से दोस्तों अगर मैं आपको क्लोजली दिखाऊं तो आप देख सकते हैं वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हो, चैनल चेंज कर सकते हैं, सोर्स को भी आप चाहो तो चेंज कर सकते हैं, मेन्यू को नेविगेट कर सकते हो और पावर को ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। तो यहीं पर से सारे शॉर्टकट्स आपको दिए गए हैं और जो कि इजीली एक्सेसिबल है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट टाइम हमने बूट किया है Thomson friendly technology. By default हमने कोई भी चेंजेस नहीं किए हैं, this is the first time that I am also seeing and you are also seeing. बाकी यहाँ पर से हम आपको सारी जानकारी देते हैं, एक बार इसको ऑन होने देते हैं। तो शुरुआत कर लेते हैं दोस्तों पिक्चर की क्वालिटी के हिसाब से ही। तो आप देख सकते हैं बहुत मैटर करता है कोई भी टीवी आप खरीदते हैं, पिक्चर एंड साउंड, ये दो चीज इंपॉर्टेंट है। वैसे मेरे हिसाब से पिक्चर ज्यादा मैटर करता है क्योंकि उसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं, और अगर ऑडियो की बात करते हैं तो उसको तो आप कभी भी इन्हांस कर सकते हैं साउंड बार ये सब लगा करके, वो भी हम आपको दिखाएंगे। वैसे पिक्चर की क्वालिटी जितना हमने देखा, कोई भी हमने सेटिंग को छेड़छाड़ नहीं किया है, सेटिंग बाय डिफॉल्ट स्टैंडर्ड है हंड्रेड परसेंट ब्राइटनेस के साथ। हम आईफोन से जानबूझ के रिकॉर्ड कर रहे हैं ताकि आपको सब कुछ नेचुरल दिखे। और ये टीवी 180 60 FPS तक के मैक्स रेजोल्यूशन को सपोर्ट कर रहा है जितना मैंने टेस्ट किया, क्योंकि 4K के वीडियोस हमने यहाँ पर प्ले करके देखे तो 1080 60 FPS तक यहाँ पर ये सपोर्ट कर रहा था विदाउट एनी लैग। अब यहाँ पर से दोस्तों अगर इसके पिक्चर क्वालिटी को मैं अगर डिफाइन करूं तो देखो मैंने बहुत सारे अलग अलग टीवी की अनबॉक्सिंग करी है, उसके हिसाब से देखा जाए ये जिस प्राइस ब्रैकेट में हमने परचेस किया उसके लिए देखा जाए तो बहुत सही है। और देखो ये जो डिस्प्ले है ना वो आपको मतलब अगर आप देखोगे ना बेजल्स ये सब साइड साइड के, तो थोड़े बड़े आपको देखने को मिलेंगे, वो चीज है, एकदम कंप्लीट बेजल लेस नहीं है। तो अगर आप उस लेवल का पेमेंट नहीं करोगे तो उसी तरीके का चीज आपको मिलेगा। थोड़ा डिजाइन वाइज आपको लग सकता है, थोड़ा मोटा मोटा डिस्प्ले के चारों तरफ आपको दिख रहा है, बट अगर डिस्प्ले की क्वालिटी एज इन देखा जाए ना, मुझे काफी सही लगा। मैंने यहाँ पर अभी ब्राइटनेस लो करके रखा है क्योंकि यार कैमरा मेरा सेट नहीं हो पा रहा था। I don't know कि आपको कैसा दिख रहा होगा, बट स्टिल मैंने जितना अच्छे से सेट कर सकता था किया है। और यहाँ पर मैं सजेस्ट करूंगा कि आप इसके कलर टेम्परेचर को जरूर एडजस्ट कर लेना, क्योंकि होता क्या है ना, कई लोगों को वार्म टोन देखना पसंद है, कई लोगों को कूल टोन पसंद है। इसका ब्राइटनेस बाय डिफॉल्ट 100% में आया था और जितने भी सेटिंग्स थे सारे स्टैंडर्ड थे, तो उसको हमने अभी फिलहाल जस्ट ये वीडियो शूट करने के समय जो फ्रंट से शूट हो रहा है ना, उस समय हमने थोड़ी से चेंजेस किए हैं, बट थ्रू आउट द वीडियो जो आपने देखा ना स्क्रीन की क्वालिटी जो हमने आपको दिखाया, सारा स्टैंडर्ड और 100% ब्राइटनेस के थ्रू हमने आपको दिखाया, जो कि हमने आईफोन से रिकॉर्डिंग किया था ताकि ट्रू पिक्चर आपको दिख पाए। और अभी भी आप शायद से देख पा रहे हैं, I don't know कि कैमरा कितना जस्टिस कर पा रहा है क्योंकि ये ऑटो में सेट नहीं है, ये मैंने मतलब मैनुअल में सेट किया है, इस वजह से मैं इतना सारा कुछ आपको बोल रहा हूं। बाकी चलो यहाँ पर से कुछ ऑडियो सैंपल्स हम आपको प्ले करते हैं, तीन चार अलग अलग ऑडियो सैंपल्स पहले आप सुन लो।
तो साउंड बार लगाने के बाद ऑडियो की क्वालिटी डेफिनेटली इनहेंस हो जाती है, बट जितना मैंने इसको टेस्ट किया मुझे इसकी साउंड की क्वालिटी से कोई भी कंप्रोमाइजेस देखने को नहीं लगे, क्योंकि यहाँ पर से दोस्तों ओवरऑल लाउडनेस एंड बेस की क्वालिटी अच्छी थी। हालांकि हाँ, साउंड बार अगर आप यूज करोगे तो और भी अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिल जाएगा। अब देखो एक बहुत कॉमन सा क्वेश्चन जिसका आंसर मैं यहीं पर देना चाहूंगा कि 32 इंच, 40 इंच और 43 इंच कौन सा लेना चाहिए आपके लिए, क्योंकि काफी लोग 43 को भी प्रेफर करते हैं, काफी लोग 32 को भी करते हैं। और 40 इंच वाला जो टीवी है ना, ज्यादातर ब्रांड्स बनाते नहीं है। तो उस केस में देखो होता क्या है ना, ज्यादातर लोगों का जो रूम साइज होता है ना, मतलब मेजॉरिटी ऑफ रूम साइज है जितना मैंने देखा है, मतलब मैं बहुत जगह रेंट पे भी रहा हूँ इस हिसाब से बता रहा हूँ। वैसे ये रूम का साइज थोड़ा बड़ा है मेरे हिसाब से, तो उस केस में मैं 43 के साथ भी जा सकता था। बट ये जो है ना डिस्प्ले वाला जो टीवी हमने लिया है वो हमने भैया के लिए लिया है, तो उनका रूम का साइज अराउंड दस बाय बारह का होगा, तो उस केस में ये परफेक्ट है। 32 इंच देखा जाए थोड़ा छोटा दिखता है, बट आई थिंक वो भी एक काफी अच्छा परफेक्ट साइज है। बट 43 इंच बहुत ज्यादा ही बड़ा हो जाता है, जो कि आई होप समझते होंगे आप। तो हमने उसी वजह से इसको रिकमेंड किया कि भाई आप 40 इंच ले लो। और ये जो ब्रांड है ना, ये 40 इंच प्रोवाइड कर रहा था, काफी कम बजट में मिल जा रहा था, तो इसी वजह से हमने इसको पिक किया। आई होप आपको अभी तक सारा कुछ समझ में आ गया होगा। अब चलो यहाँ पर से दोस्तों रिमोट के बारे में बात कर लेते हैं। तो काफी छोटा सा सुंदर सा रिमोट आपको मिलता है, पावर ऑन ऑफ के की आपको मिलते हैं, एंड यहाँ पर कुछ से कुछ शॉर्टकट्स मिलते हैं, गूगल असिस्टेंट के भी की दिए गए हैं, वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हो, प्राइम वीडियो और या फिर अगर आपको यूट्यूब पर स्विच करना है तो आप क्लिक करोगे डायरेक्टली आपका यहीं पर से प्राइम वीडियो ओपन हो जाएगा। लॉग इन किया हुआ है तो आप यूज कर सकते हैं। यूट्यूब अगर आप ओपन करोगे तो ये भी यहाँ से ओपन होता है, एंड स्विच इन बिटवीन भी आप चाहो तो कर सकते हैं। और होम पे प्रेस करके आप होम स्क्रीन पे आ जाओगे। यहाँ पर से आपको मैं दिखा देता हूँ, तो लेफ्ट राइट नेविगेट करके आप चाहो तो इन ऐप्स का यूज कर सकते हैं। डायरेक्टली यहाँ पर से ओके करोगे ये ओपन होके आ जाता है। और ये जो फाइल मैनेजर है दोस्तों, इसके अंदर अगर आप पेन ड्राइव यूज करना चाहते हैं, हम आपको दिखाते हैं, तो हमने एक पेन ड्राइव भी लगा करके देखा था, जहां पर एक हमारा वीडियो था, अभी जस्ट हमने शूट किया था, तो उसको हम चाहे तो प्ले कर सकते हैं। बाय द वे यहाँ पर वाईफाई से भी आप चाहो तो कनेक्ट कर सकते हैं, और उसको कैसे कनेक्ट करते हैं वो भी हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर से ऊपर की तरफ से सर्च बार आपको मिलता है, जो कि आप देख सकते हैं। इनपुट मेथड में आपको जो H D M I one two three A V input है वो सब आप चेंज कर सकते हैं। वाईफाई आप देख सकते हैं हमारा कनेक्टेड है। और यहाँ पर से सेटिंग के अंदर सारे ऑप्शंस मिलते हैं। नेटवर्क के अंदर दोस्तों आप चाहो तो देख सकते हैं, जो भी वाईफाई होंगे उनको आप कनेक्ट कर सकते हैं। फाइव गीगाहर्ट्ज बैंड को भी ये सपोर्ट करता है। और यहाँ पर से अकाउंट सेटिंग्स के अंदर जा करके आप साइन इन कर सकते हैं।
ऐप्स के ऑप्शन के अंदर आपको जो भी ऐप्स है ना इंस्टॉल्ड उनको आप चेक कर सकते हैं, इंक्लूडिंग दोस्तों यहाँ पर से परमिशन ये सब के भी ऑप्शन मिलते हैं। डिवाइस प्रेफरेंसेस के अंदर आप जाओगे तो अबाउट आपको दिख जाएगा, जहां पर आपको डिवाइस का नेम रीस्टार्ट कर सकते हो, मॉडल नेम, एंड्रॉइड का वर्जन 9 चल रहा है, सिक्योरिटी पैच यहाँ पर से आप देख सकते हैं। और बाकी दोस्तों यहाँ पर से सिस्टम अपडेट भी आप चाहो तो चेक कर सकते हो। बाकी इसके अलावा यहाँ पर से साउंड का ऑप्शन आपको मिलता है और स्टोरेज का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, जो कि आउट ऑफ द बॉक्स आपको 4.6 जीबी स्पेस देखने को दिया जा रहा है, मतलब इतना आप यूज कर सकते हैं। होम स्क्रीन, गूगल असिस्टेंट और इसके अलावा क्रोम कास्ट बिल्ट इन है, तो आप अपने जो स्मार्टफोन है उसको भी मिरर कर सकते हैं। स्क्रीन सेवर का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, जो कि आप देख सकते हैं। एंड लोकेशन यूजर्स का जो डायग्नोस्टिक है वो आप कर सकते हैं। यहाँ पर एसेसिबिलिटी का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, हाई कॉन्ट्रास्ट ये सब करना चाहते हो तो कर सकते हो आप। और यहाँ पर से रीसेट का ऑप्शन मिलता है। रिमोट एंड एसेसरीज के अंदर बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, तो आप यहाँ पर से चाहो तो एक्टिवेट कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपको कोई भी साउंड बार यूज करना है तो उनको भी आप यहाँ पर से अटैच कर सकते हैं। हमने कुछ एसेसरीज को भी यूज किया था, तो यहाँ पर हमारे पास एक ब्लूटूथ जो वायरलेस वाला माउस है वो हमने यहाँ पर ऐड किया था, जो कि आप देख सकते हैं, और काफ़ी अच्छे से ये काम कर रहा था। और इवन दोस्तों हमारे पास एक लॉजिटेक का जो कीबोर्ड है ना वो भी हमने अटैच किया था, तो वो भी आप चाहो तो देख सकते हैं, ये भी काफ़ी स्मूथली काम कर रहा था। वैसे यहाँ पर से दोस्तों अगर मैं आपको स्क्रीन पे ले जाकर के दिखाऊं तो कुछ ऑप्शंस और दिखा देता हूँ, जैसे live TV, play store, music, ये सब सब कुछ आपको ऑप्शन मिलता है जो कि आप देख सकते हैं। जो भी कंटेंट आप देखोगे यहाँ पर यूज हो जाएगा। और प्ले स्टोर के अंदर जाकर के आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको साइन इन करना होता है। साइन इन करने के बाद जो भी कंटेंट आप यूज करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, उन ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो भाई प्ले स्टोर का ऑप्शन मिल रहा है। इससे अच्छी ऑप्शन आपको कुछ और क्या ही चाहिए। हर एक ऐप का सपोर्ट आपको मिलता है जो भी टीवी में जनरली चलता है। हालांकि हम यहाँ पर से जियो का सेटअप बॉक्स भी यूज कर रहे हैं, जिसको हमने एचडीएमआई के अंदर कनेक्ट किया था। और एचडीएमआई फिर स्विच करना काफी आसान है, इन बटन्स को आप प्रेस करके एचडीएमआई को टॉगल कर सकते हैं। एंड यहाँ पर से दोस्तों आप देख सकते हैं सारे कंटेंट जो भी हमारे जियो के अंदर चल रहे हैं ना, जियो के फाइबर कनेक्शन के अंदर, वो सारा चीज हम यहाँ पर से देख सकते हैं। वैसे उसके रिगार्डिंग एक डेडिकेटेड वीडियो, इंटरेस्टेड होंगे जाकर के आप देख लेना। अब यहाँ पर से दोस्तों फाइनली वर्डिक्ट मैं दे देता हूँ शॉर्ट में। तो देखो ये जो टीवी है ना, smart TV है, तो इसका रिस्पॉन्स बहुत मैटर करता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे एंड्रॉइड ऐप्स आप इंस्टॉल करोगे तो यूट्यूब हो गया या फिर जितने भी यहाँ पर शॉर्टकट्स दिए गए हैं, इवन रिमोट की बात करते हैं तो काफी ज्यादा फ्लुएंट है। लेकिन एक चीज मैंने नोटिस किया था कि इनिशियली जैसे ही मैंने इसको स्टार्ट किया था ना, उतना अच्छे से ये काम नहीं कर रहा था। मे बी मैं इतना ज्यादा कंफर्टेबल नहीं था, मे बी ऐसा हो सकता है, but now I can see कि ये मुझे काफी अच्छा फीडबैक दे रहा है। जैसे मैं टच करता हूँ आराम से काम करता है। तो वो चीज है जो कि मैंने इनिशियली देखा, बट अभी फिलहाल मुझे ठीक लगा। और इसका जो असिस्टेंट है ना, गूगल असिस्टेंट या फिर वॉइस वाला कमांड, वो भी अच्छे से इंटीग्रेटेड है। नेविगेशन ये सब काफी स्मूथ है जो कि आप देख सकते हैं। और इवन मुझे ये ना मतलब ओवरऑल देखा जाए ना, जिस प्राइस में हमने खरीदा है उसके हिसाब से काफी सही है। अब आपको किस प्राइस में इसको मैक्स टू मैक्स खरीदना चाहिए, तो देखो मेरे हिसाब से 40 इंच के डिस्प्ले वाले टीवी बहुत कम है मार्केट में, एंड उस हिसाब से अगर ब्रांड आपसे लेट सपोज 17-18 हजार तक मैक्स ले रहा है तो फिर ये वर्थ इट है। इसके ऊपर आई डोंट थिंक ये ज्यादा सेंस बनाएगा।
क्योंकि बहुत सारे टीवी ऐसे भी हैं जो कि 43 इंचेस के साथ आ जाते हैं। बट अगेन जो मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि आपका रूम साइज भी मैटर करेगा, रूम बहुत छोटा है तो फिर यार 40 या 43 इंच लेने का कोई मतलब नहीं बनता है। बट 40 इंच ना एक तरीके से एकदम परफेक्ट रूम साइज के लिए फिट हो जाता है। ज्यादातर इंडियन ऑडियंस जो भी होते हैं ना, जिनके घर के साइज ठीक ठाक है, उनके लिए ये परफेक्ट है। इसके ऊपर जाना चाहते हैं वो आपके ऊपर है, बट हाँ इसके नीचे भी जा सकते हैं। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है जो कि आप खरीद सकते हैं। सेल के दौरान खरीदोगे या कार्ड डिस्काउंट लगा के खरीदोगे, बहुत अच्छा खासा ऑफर मिलेगा। तो इसका डायरेक्ट बाइंग लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दे रहे हैं, देख सकते हैं। वैसे यार देखो, अगर इसको नहीं खरीदना है कोई बात नहीं, कुछ और अच्छे बेस्ट रिकमेंडेड टीवी जो हमने यूज कर रखे हैं, जिसके रिव्यूज हमने किए हैं, या वीडियो नहीं भी आया है कोई बात नहीं, ये नया नया चैनल है तो हमने उनके भी लिंक्स आपको दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वैसे यार आप में से काफी लोग मुझे जानते होंगे, हमारा टेक गाइड यूट्यूब चैनल है जहां पर हम स्मार्टफोन, टीवी, लैपटॉप की वीडियोस बनाया करते थे। अभी फिलहाल हमने सेपरेट कर दिया है, जो कि आप देख लो, यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ फॉर द रेफरेंस. तो ये है हमारा टेक गाइड यूट्यूब चैनल। तो अगर आपको ये इनिशिएटिव अच्छा लगा होगा तो प्लीज सपोर्ट करना। और हाँ, सारे लिंक्स हम आपको दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो कि हम अच्छे से रिसर्च करके आपको बताते हैं, वही सारे लिंक्स होंगे, उनको जरूर चेक कर लेना, क्योंकि ऑफर कई बार ना चेंज होते रहता है। तो चलो यार इस वीडियो में इतना ही। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाना। तो thanks a lot for watching.